हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Dahiya Hard-Work। दो दिन से मौसम ख़राब होने के कारण साइट का काम नहीं चल पा रहा है, तो इस कारण मैं मैं साइट से आपको वीडियो बनाकर नहीं दे पा रहा। तो मैंने सोचा क्यों ना आज आपको मौखिक जानकारी दी जाए। तो आज का हमारा विषय है, जब भी हम किसी भी घर पे छत छत का लेंटर डालते हैं तो उसमें दो चीज़ों का मेन रोल रहता है, एक होता है सरिया और एक होता है गिट्टी, बालू और सीमेंट। तो आज का हमारा जो विषय है वह है कि सरिया कितना लगेगा किसी भी लेंटर में। तो सपोज करो हमारे पास ये जो लेंथ है ये पचास फीट है और ये हमारी चौड़ाई जो है बीस फीट है। जब हम सरिया डालते हैं तो जो स्टैंडर्ड कोई चार इंच का भी गैप रखता है सरिये से सरिये की दूरी में, कहने का भाव जैसे ये सरिया है, ये सरिया है, इसके बीच में जो दूरी है वो चार इंच भी रखता है और कोई छः इंच भी रखता है। लेकिन जो स्टैंडर्ड साइज है साइज है मतलब कहने का भाव जो बीच की दूरी का जो साइज है वो छः इंच ही मान के चलते हैं। तो सामान्य तौर पर मिस्त्री क्या करता है, अभी इनका एरिया निकाल लेता है। जैसे एरिया कैसे निकालते हैं, बिल लंबाई गुणा चौड़ाई कर ली, लंबाई है हमारी बीस, पचास, सॉरी पचास और चौड़ाई है बीस, तो एक हज़ार एक हज़ार स्क्वायर फीट एरिया हो गया। तो उसमें क्या करता है वो आधो हाफ हाफ करता है, अभी एक फुट में दो डलते हैं तो आधो आध कर लेता है। अभी पाँच सौ पाँच सौ के जी यानी पाँच क्विंटल सरिया हो गया, पाँच सौ के जी लिख देता हूँ, पाँच सौ किलोग्राम सरिया हो गया। लेकिन जो सिविल इंजीनियरिंग है के अनुसार वो क्या करते हैं, जैसे पहले तो उसका जो सरिया है उसका डायमेंशन पूछते हैं, देखते हैं भी भी जगह के हिसाब से या मतलब बिल्डिंग का जो होता है भी कौन सा फ्लोर है, लास्ट फ्लोर है तो उस पर हल्का भी थोड़ा बहुत हल्का भी डल जाए कोई बात नहीं होता। लेकिन ये देखते हैं भी फर्स्ट फ्लोर है तो उस पर हैवी सरिया डालते हैं, बढ़िया क्वालिटी का डालते हैं, बढ़िया साइज का डालते हैं। तो जैसे तीन सूत का सरिया होता है उसको बोलते हैं आठ एम एम, और जो चार सूत का होता है उसको बोलते हैं दस एम एम, तो वे क्या करते हैं, जैसे फीट जो फीट होते हैं उनको मीटर में कन्वर्ट करते हैं हम अपने अनुसार। जैसे बीस फीट में हो गए छः मीटर हो गए और इसमें अप्रोक्स पंद्रह मीटर हो गए। तो वे क्या करते हैं, पहले तो जैसे छः इंच पे डाल रहे हैं तो इसमें कितने डलेंगे उनकी उनकी कैलकुलेशन निकाल लेते हैं। जी पचास फीट है कितने डलेंगे, तो अगर एक फीट में दो डल रहे हैं तो पचास फीट में कितने डलेंगे, दो से गुणा कर लेते हैं, पचास दूनी सौ और गुणा में जमा में एक एक्स्ट्रा डालते हैं वे, एक सौ एक हो गया सरिया। मतलब ये जो पचास फीट की दूरी में बीस बीस फुट छः छः मीटर के टुकड़े डलेंगे, एक सौ एक डलेंगे। और लंबे लंबाई में कितने डलेंगे, ये बी वो वो सेम साइज दो डलते हैं एक फुट में, तो बीस में कितने, बीस दूनी चालीस और जमा एक और एक्स्ट्रा डालते हैं, इकतालीस बार होगी। तो ये इनकी संख्या आ गई। अब हम वेट निकाल लेते हैं। वेट निकालने का क्या तरीका है, डी टू गुणा में लेंथ बटे एक सौ बासठ पॉइंट दो। डी का डी टू का मतलब डी होता है डायमेंशन, डायमेंशन यानी सरिये की मोटाई, और एल होती है लेंथ, मतलब सरिया कितना लंबा है। पहले जो हम निकालते हैं जो ये चौड़ाई वाला है, ये वाला, ये निकालते हैं विड्थ। डी सपोज करो हम तीन सूत का सरिया लगा रहे हैं, डी हमारा आठ आठ एम एम हो गया, गुणा में लंबाई कितनी है मीटर में लिखेंगे छः और एक बटे एक सौ बासठ पॉइंट दो, यानी आठू आठू स्क्वायर करेंगे चौंसठ गुणा में छः बटे में एक सौ बासठ पॉइंट दो। ये मैंने कैलकुलेट करके रखा हुआ है, ये आएगा दो पॉइंट तीन छः, यानी एक सरिये का वेट आ गया। तो हमारे एक सरिये का वेट आ गया ये ये वाला, तो हमारे डल रहे हैं एक सौ एक, तो हम क्या करेंगे दो पॉइंट तीन छः गुणा में एक सौ एक को गुणा कर लेंगे, तो उससे उस साइड का जो टोटल सरिये का वेट है वो निकले आएगा। दो पॉइंट तीन छः गुणा में एक सौ एक ये लगेंगे, तो हमारा आ गया दो क्विंटल अड़तीस किलो पॉइंट तीन सौ साठ ग्राम हो गया। अब आगे लेंथ की बारी, जो पचास वाले हैं, वही same formula D two into length बटे में एक सौ बासठ पॉइंट दो। डी हम तीन सूत का सरिया डाल रहे हैं, डी हमारा आठ गुणा में लेंथ कितनी है, पंद्रह मीटर होगी उस साइड। ये देख सकते हैं ये हमारी लेंथ है जो पंद्रह मीटर होगी, बटा में एक सौ बासठ पॉइंट दो, तो चौंसठ आठ आठ चौंसठ गुणा में पंद्रह बटे एक सौ बासठ पॉइंट दो। तो इसको हम जब हल करेंगे तो हमारा आएगा पाँच किलो नौ सौ दस ग्राम। तो एक सरिये का वेट आ गया ये। तो एक सरिये का वेट आ गया। हमारा सरिया डलने हैं उसमें जो पंद्रह मीटर के सरिये हैं वे डलने हैं इकतालीस, उनकी संख्या कितनी है इकतालीस। तो पाँच पॉइंट नौ एक गुणा में इकतालीस से गुणा कर देंगे, कितना आएगा पाँच पॉइंट नौ एक गुणा में इकतालीस बराबर है दो सौ बयालीस पॉइंट तीन एक। अब टोटल हम देख लेंगे, टोटल कितना दो सौ छत्तीस पॉइंट तीन छः जमा में दो सौ बयालीस पॉइंट तीन एक, टोटल कितना हो जाएगा हमारा, इसको अभी जोड़ के बता देता हूँ मैं। जमा में दो सौ छत्तीस पॉइंट तीन छः दो सौ बया चार सौ अठहत्तर पॉइंट छः सात के जी। वही अप्रोक्स यहाँ पर सीधा सीधा हिसाब लगा देता है देसी बंदा कि हाँ हाफ लगेगा, वही लगभग इतने आ जाता है। लेकिन इसके अंदर एक बात और है, इसके अंदर बीम का सरिया नहीं है। कहीं कोई सोचे कि बीम का सरिया, ये सिर्फ छत छत का सरिया।